Hello friends, so we are back with Ajintha Sahal. ये एक प्रवास वर्णन है। प्रवास वर्णन यानी जहाँ भी हम घूमने फिरने जाते हैं तो उस जगह की अगर हम इंफॉर्मेशन उसको पेन डाउन करें तो उसे कहते हैं प्रवास वर्णन। प्रवास यानी क्या? Travelling. If you visit some location and you describe it, it will be your प्रवास वर्णन। तो अब हम कहाँ जा रहे हैं आज? अजिंठा। आपने इसको अजिंठा एलोरा ऐसे आ, सुना होगा। Okay, so let's start our chapter. Ajintha Sahal. मुलांनो चला उतरा। अब जैसे आपके टीचर आपको बस में लेके जाते हैं, ऐसे ही ये कोई टीचर या उनके guide है, वो बच्चों को क्या कह रहे हैं? मुलांनो चला उतरा, बस से नीचे आ जाओ। अजिंठा आलं। अजिंठा जो उनका लोकेशन था वो आ गया है। आणखी थोडं चढून गेलो की अजिंठ्याची लेणी पाहायला मिळतील। आणखी थोडं चढून गेलो मतलब आप इमेजिन कर सकते हैं ये बस से नीचे उतरे हैं, वहाँ पे ऐसा कुछ ग्राउंड टाइप या पार्किंग टाइप होगा, वहाँ से उनको और थोड़ा सा ऊपर यानी हिल टाइप एरिया होगा, वहाँ पे उनको चढ़ के जाना है। ओके, अजिंठ्याची लेणी मीन्स अजिंठा नाम की प्लेस पे जो भी केव्स है, लेणी यानी क्या? केव्स, तो वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। पाहायला मिळतील, पाहायला यानी बघायला, देखने के लिए मिल जाएगी। लांबून लांबून परदेशातून मंडळी ही लेणी पाहायला आली आहेत। वो अकेले टूरिस्ट है क्या वहाँ पे? नहीं। तो लांबून लांबून मीन्स दूर दूर से, परदेशातून, परदेश यानी बाहर की कंट्रीज से भी मंडळी, मंडळी यानी लोग, ही लेणी पाहायला आली आहेत। तो ये बच्चे और उनके guide इतने ही वहाँ पे गए हैं क्या? नहीं। तो दूर दूर से बहुत सारे लोग ये के इन केव्स को देखने के लिए आ गए हैं। चला आता आपण लेण्यांकडेच जाऊ। चलो तो फिर अब हम लेणी की तरफ यानी कि केव्स की तरफ, गुफाओं की तरफ चलते हैं। आता समोरच्या डोंगर दरीकडे बघा। अगर आपको कभी चांस मिले या फिर आप यूट्यूब पे भी वीडियोस देख सकते हो, अजिंठा पे बहुत सारे वीडियोस बने हैं, उस जगह की तरफ आप देखोगे तो आपको डोंगर और दरी दिखती है। डोंगर दरी क्या? डोंगर यानी पहाड़, दरी यानी कोई भी पहाड़ के साइड में जो एकदम डीप होता है एरिया उसे कहते हैं दरी। ओके, जो स्टीप होता है जहाँ हमको बोला जाता है कि अरे देखो मत गिर जाओगे, तो वो एरिया यानी डोंगर दरीकडे बघा। कशी अर्धचंद्रासारखी दिसते नाही का? तो अर्धचंद्र यानी कैसा? हाफ मून, उसका जो शेप है उसको कंपेयर किया गया है हाफ मून से, डोंगर और दरी को।
या डोंगरदरीत पोटात तीस गुंफा आहेत. या डोंगरदरीच्या पोटात तीस गुंफा आहेत. कितनी केव्स है वहाँ पे टोटल? थर्टी. तीस यानी थर्टी. मुलांनो चला, हीच अजिंठ्याची लेणी. थांबा, आधी थोडीशी माहिती घ्या, म्हणजे आपण काय पाहतो ते नेमकं तुम्हाला कळेल. अब हम कोई भी लोकेशन पे जाते हैं, हम अगर उसके बारे में थोड़ी इन्फॉर्मेशन लेके जाए तो हम उसको अच्छे से रिलेट कर सकते हैं. तो वही उनके जो guide है या सर है जो भी है वो उनको बता रहे हैं. क्या बता रहे हैं? मुलांनो, बच्चों, हीच अजिंठ्याची लेणी. यही है अजिंठा की लेणी. और क्या बोल रहे हैं उनको? रुको. थांबा मीन्स रुको. आधी थोडीशी माहिती घ्या मीन्स कलेक्ट सम इंफॉर्मेशन. मतलब आप जो देख रहे हो, क्या देख रहे हो आप एग्जैक्टली वो आपको पता चल जाएगा. आत शिरलात की काही गुफात तुम्हाला प्रशस्त लांबरुंद दालने दिसतील. आत शिरलात, अब ये मराठी का और एक अच्छा वर्ड है, शिरणे म्हणजे अंदर जाने. शिरलात की मतलब अंदर जब भी आप जाओगे गुफा के अंदर. काही गुफात तुम्हाला प्रशस्त, प्रशस्त यानी बहुत बड़ी बड़ी, लांब रुंद बहुत लंबे, रुंद मीन्स विड्थ वाइज भी बहुत बड़े, दालने दिसतील. दालन, दालन यानी कमरा, यूँ तो वर्ड होता है, बट आप यहाँ पे हॉल पकड़ सकते हो कि कुछ कुछ गुफाओं में आपको बहुत बड़े बड़े कमरे या फिर हॉल्स दिखेंगे. चार पाच मीटर त्यांची उंची. कितने बड़े हैं वो? चार से पाँच मीटर तक उनकी लंबाई होती है. वर सपाट छत, ऊपर का जो छत है, छत यानी क्या, अगर आप जैसे घर में हो तो आपके छत पे जनरली आपको क्या दिखता है? फैन दिखता है, राइट. अपने घर के भी जो छत होते हैं वो सपाट होते हैं यानी प्लेन होते हैं. उसी तरह से इन, ये जो कलाकार थे जिन्होंने ये गुफाएं बनाई है, उन्होंने भी क्या किया है, उस छत को जो है पूरा प्लेन कर दिया है. दोन्ही बाजूंना भव्य स्तंभ कोरलेले. दोन्ही बाजूंना मीन्स दोनों साइड पे क्या है, स्तंभ है. कैसे है? भव्य. भव्य यानी बहुत बड़े बड़े, स्तंभ यानी क्या, खंबे. कोरलेले मीन्स उन्होंने उस पे भी एनग्रेवेशन किया है. एनग्रेवेशन मीन्स व्हाट, पत्थर पे या किसी भी चीज़ पे जो मूर्तियाँ डेकोरेटेड होती है. आज भी आप कई सारे मंदिरों में जाओ, वहाँ की दीवारों पे कुछ लोगों के, भगवानों के या फिर कलाकारों के भी चित्र आपको दिखेंगे एनग्रेव किए हुए.
नक्षीदार प्रवेशद्वारावर अर्धवर्तुळकृती गवाक्षे। नक्शीदार, नक्शीदार यानी क्या, बहुत सारी उस पर कारागिरी होती है। अगर आप अपने मम्मा की साड़ी, ड्रेसेस, इवन अपने यहाँ पे जो आर्टिफैक्ट्स आते हैं उन पे देखोगे तो बहुत सारे डिज़ाइन बना होता है ना, कभी मोर, कभी फ्लावर्स, ऐसे सब सारी चीज़ें बनी होती है। उसे क्या कहते हैं? नक्शीदार। अब नक्शी क्यों बनाते हैं? किसी भी चीज़ को सुंदर बनाने के लिए, डिज़ाइनर बना के बनाने के लिए, इजंट इट? नक्शीदार प्रवेश द्वारावर, प्रवेश करना मतलब क्या, घर के अंदर जाते हैं हम, जो एंट्रेंस होता है उससे हम क्या कहते हैं? प्रवेश द्वारावर अर्धवर्तुळकृती गवाक्षे। अर्धवर्तुळकृती मीन्स फिर से हाफ सर्कल के टाइप की गवाक्षे। गवाक्षे यानी खिड़कियां होती है एक टाइप की, आप उसको वेंटिलेटर भी कंसिडर कर सकते हो, राइट। तो वेंटिलेटर्स क्या होता है? वेंटिलेशन होता है, घर के अंदर बाहर हवा आती जाती रहती है फ्रेश एयर के लिए। गवाक्षे म्हणजे हवा व उजेड येण्यासाठी ठेवलेल्या खिडक्या। जनरली जो खिड़कियां होती है उन्हें हम बंद कर सकते हैं या फिर उसमें से कोई आने का डर होता है। ये जो गवाक्ष होते हैं ये जनरली काफ़ी हाइट पे होते हैं और ये क्यों होते हैं? ऊपर की जो फ्रेश हवा है, उजाला है बहुत सारा, वो अंदर आने के लिए। आपको इस पिक्चर में दिख रहा होगा ये एंट्रेंस है, यहाँ पे जो है वो यहाँ पे स्तंभ दिख रहे हैं, है ना, और यहाँ पे आपको गवाक्ष दिखेंगे। ये आप अगर इसको ध्यान से देखो तो ये अर्धवर्तुळकृति है, है ना। चला माझ्या मागून ओळीने या। चलो मेरे पीछे पीछे ओळीने, ओळीने मतलब कैसा, लाइन में, एक लाइन में चलते हो ना आप डिसिप्लिन में। जब भी आपका स्कूल का टूर जाता है या कहीं भी घूमने जाते हो या यूँ स्कूल में भी आप कैसे चलते हो, डिसिप्लिन में, एक लाइन में चलते हो। तो वैसे ही उनके जो guide है उनको बता रहे कि चला माझ्या मागून ओळीने या, लाईन बाय लाईन चलो। आत शिरताच गारगार वाटलं ना? उन्हातानातून प्रवास केल्याचा शिनवटा निघून गेला की नाही? आत शिरताच गारगार वाटलं ना? गारगार मीन्स व्हाट? ठंडा ठंडा। शिरणे, फिर से वही वर्ड, शिरताच मतलब अंदर जाते ही, लेणी के अंदर जाते ही आपको ठंडा ठंडा लगा ना। अजिंठा एक्चुअली ये जो एरिया है ये टोटल एरिया काफ़ी गर्म होता है as compare to rest of our country. उन्हातानातून, उन्हातानातून मतलब धूप में से प्रवास केल्याचा। अब आप जब भी वहाँ पहुँचते हो, नॉर्मली टाइम हो जाता है नौ दस बजे का, अगर आप अर्ली मॉर्निंग भी पहुँचते हो तो भी ये एरिया जो है काफ़ी गर्म माना जाता है।
प्रवास केल्याचा शिणवटा। शिणवटा मीन्स व्हाट? जो आप थक जाते हो, धूप में से आते ही कैसे लगता है एकदम जैसे ओ थक गए, एनर्जी पूरी डाउन हो गई। तो वो अंदर जाते ही आपको कैसे लगेगा? ठंडा लगेगा और अच्छा लगेगा। लेण्यातील हवा अशीच नेहमी गारेगार असते। जब भी आप किसी केव के अंदर जाओगे तो वहाँ की जो अंदर की हवा है वो हमेशा ठंडी ठंडी होती है। तो ऐसा क्यों? अगर आप इन लेनियों को देखोगे, इनका जो स्ट्रक्चर देखोगे, तो ये जनरली होती है बड़ी बड़ी पहाड़ियों में। अब क्योंकि ये पहाड़ी से प्रोटेक्टेड होती है और पत्थरों के अंदर इनको बनाया जाता है, तो यहाँ तक सूरज की जो गर्मी है, हीट है, वो पहुँच नहीं पाती और इसलिए ये काफ़ी हवा इसमें रहती है ठंडी। और भी दूसरा एक रीज़न है, जैसे हमने पिछले आ, कुछ पार्ट में देखा कि उसमें गवाक्षें रहती है, जो है ऊपर इधर उधर वेंटिलेशन के लिए ये लोग खिड़कियाँ रखते थे, तो उस वजह से भी जो हवा है वो खेलती रहती थी अंदर, और इसके लिए जो लेणी की हवा है वो हमेशा ठंडी और फ्रेश होती है। आता समोर लक्ष द्या। अब आप आगे ध्यान दीजिए। तेवढा प्रशस्त चौथरा आहे हा आणि त्यावर कोण बसला आहे सांगा बरं। प्रशस्त चौथरा, प्रशस्त यानी बहुत बड़ा, लाइक लंबा रुंदा, बहुत बड़ा प्रशस्त यानी। चौथरा, चौथरा यानी क्या, ऐसे जो ऐसी जगह जिसपे चारों साइड से like you know like a chair या फिर एक स्टूल पकड़ सकते हो आप। चौथरे का मतलब एक्चुअली बैठने की जगह होती है जहाँ पे चार साइड्स होती है, लाइक अ स्क्वायर। त्यावर कोण बसला आहे सांगा बरं, मतलब वहाँ पे जाके एक्चुअल में कोई नहीं बैठा है, वहाँ पे उस चौथरे पे, उस सीट पे, उस सिंहासन टाइप पे कोई तो भी बैठा हुआ है। कौन बैठा हुआ है देखो जरा। तथागत गौतम बुद्ध। जी हाँ, अजिंठा लेनी जो है वो माना जाता है कि बहुत सारे जो बौद्ध कारागिर थे, जो बौद्ध लोग थे उस समय के, या फिर बौद्ध आप कहते हो संत थे, उन लोगों ने अपनी जो जर्नी थी अकबर के समय तक की, उन उन सब जर्नी को उन्होंने वहाँ पे जो है अजिंठा के अंदर या तो उन्होंने उसके पिक्चर बनाए थे या तो फिर उसको लिखा गया था। यस, उन्होंने पत्थर पे लिखा था। पत्थर पे लिख क्यों लिखते हैं लोग? क्योंकि पत्थर पे लिखा लिखा हुआ चीज़ जो भी होती है वो कभी नहीं मिटती। तथागत गौतम बुद्ध, अगर आप इनके बारे में जानते हो तो ये बहुत बड़े संत होके गए हैं गौतम बुद्ध, और इन्होंने बौद्ध धर्म की स्थापना की थी।
पहा पद्मासनातील बैठक, डोळे अर्धवट मिटलेल्या कमळासारखे, मुखावर करुण भाव, मस्तकावर कुरळ्या केसांच्या बटा। अब यहाँ से लेके यहाँ तक जो भी पार्ट है ये सब है उस मूर्ति का वर्णन। ओके, गौतम बुद्ध। अब आप उस मूर्ति की तरफ देखोगे तो जस्ट देखो मत, क्या बोल रहे हैं वो, किस तरह से बैठे हुए हैं, पद्मासन। अगर आप में से कोई योगाभ्यास करता है तो उससे पता होगा पद्मासन क्या होते हैं। हम ऐसे आलती पालती, अ, डाल के और बैठ जाते हैं, उससे कहते हैं पद्मासन। डोळे अर्धवट मिटलेल्या कमळासारखे। जब भी आप ऐसे पद्मासन में बैठते हो, मेडिटेशन के लिए बैठते हो, तो आप क्या करते हो, ऐसे पक्की आंखें बंद करते हो क्या? नहीं, आप हल्की हल्की अपनी आंखें बंद रखते हो। तो उसी तरह से गौतम बुद्ध की जो आंखें थी कैसी थी, अर्धवट मिटलेल्या कमळासारखे, आधी खुली आधी बंद, उस टाइप की उनकी आंखें थी। अर्धवट मिटलेल्या, इसे और एक शब्द है अर्धोन्मिलित। ओके, मुखावर करुण भाव। तो गौतम बुद्ध दिख रहे हैं हमें, तो कैसे है उनके मुंह, चेहरे पे, मुख पे कैसे भाव है, करुण भाव। मतलब उनको देख के किसी को हंसी नहीं आएगी, किसी को गुस्सा नहीं आएगा। कैसे आएगा? ओ, वो जैसे हमारी तरफ बहुत प्यार से देख रहे हो, उस टाइप से। मस्तकावर कुरळ्या केसांच्या बटा। अगर आप और जानते हो गौतम बुद्ध के बारे में तो ये एक राजकुमार भी थे। ओके, तो, अ, पहले के ज़माने में जो राजकुमार थे या बहुत सारे जेंट्स होते थे वो अपने बाल नहीं कटवाते थे। तो उनके कैसे थे बाल? कुरळ्या केसांच्या, कर्ली हेयर थे उनके। तो उनके चेहरे पे कुछ बाल आए हुए थे। सोचो लोगों ने पत्थरों में कैसे ये सब एनग्रेव किया होगा, इतनी बारीकी से, इतनी सुंदरता से उन्होंने उस पत्थर को कैसे मूर्ति में कन्वर्ट किया होगा। यही सब देखने के लिए एक्चुअली वहाँ पे लोग जाते हैं। इथल्या सगळ्या लेण्यांना नावे नाहीत, पण एकोणीसाव्या लेण्याला नाव आहे। अब इन इतनी सारी लेनियाँ हैं, हमने देखी, कितनी देखी हमने? तीस गुफाएं देखी। तीस गुफाएं यानी वहाँ पे तीस लेनियाँ होगी। तो उन सबको नाम दिए हैं क्या? नहीं, बट उनने, उनमें से एक बहुत ही खास लेनी है, उसका कौन सा नंबर है? उन्नीस। नाइनटीन्थ जो लेनी है उसको उन्होंने नाम दिया है, नाम दिया है। क्या है उसका नाम? त्याला म्हणतात गंधकुटी। क्या नाम है उसका? गंधकुटी नाम का एक लेणी है।
ही लेणी तुम्ही सावकाशीने पहा। ये सबसे खास लेणी है वहाँ की और इसलिए उसको नाम भी दिया गया था। बराच वेळ लागेल कारण ती आत बाहेर व सगळीकडे कोरीव कामाने नटली आहे। अब इस यहाँ पे आप लैंग्वेज की सुंदरता देखो। क्या बोल रहे वो? ही लेणी तुम्ही सावकाशीने पहा। आप इसको कैसे देखो? धीरे धीरे देखो, एकदम फील करो उस लेणी को। बराच वेळ लागेल, काफ़ी टाइम लग जाएगा आपको इस लेणी को देखने के लिए। कारण ती आत बाहेर, अंदर से बाहर से और सब तरफ से, सगळीकडे मतलब फ्रॉम ऑल अराउंड, कोरीव कामाने नटली आहे। कोरीव कामाने मतलब फिर से एनग्रेव वर्क से नटली आहे, मीन्स उसको सजाया गया है, उस पे वो नटली आहे। ये वर्ड मराठी भाषा का स्पेशल है। त्याच्यासमोर द्वार मंडप आहे। द्वार मंडप क्या मतलब लेणी तो है, जैसे आप किसी रो हाउस को देखोगे तो उसके सामने कैसा एरिया होता है, एकदम दरवाजे में से अंदर जाते हैं क्या हम? नहीं, थोड़ा सा आंगन होता है, आंगन के बाद में ऐसा खुला खुला सा जहाँ पे सिर्फ छत है और एक दो जैसे खंबे हैं, तो उसे कहते हैं द्वार मंडप। और उसके बाद मेन एंट्रेंस होता है। ती पहा बुद्धांची दूसरी मूर्ति। अब पहले हमने भगवान बौद्ध की पहली मूर्ति देखी, वो कैसी थी? पद्मासन में थी, मेडिटेशन के पोज में थी। अब यहाँ पे क्या है? बुद्धांची दूसरी मूर्ति, वो कैसी है? बुद्धांचा एक पायघोळ अंगरखा, त्याच्या चुण्या कशा अगदी स्पष्ट दिसतात। बुद्धांचा एक पायघोळ अंगरखा। अगर आपने पहले के ज़माने की सीरियल्स देखी होंगी या फिर कुछ देखा होगा तो उसमें है, जेंट्स भी कैसे कपड़े पहनते थे, उनके कपड़े काफ़ी लंबे होते थे। ओके, बौद्ध धर्म अधिकतर चाइना में फैला हुआ है। अब आप चाइनीज़ लोगों के कपड़े देखोगे तो उनके कपड़े कैसे होते हैं, उसे अंदर से वो कुछ अ, कपड़े पहनते हैं जैसे शर्ट पैंट वगैरह जो भी हुआ, और ऊपर से उनका एक नी लेंथ या उससे भी नीचे एक गाउन होता है, राइट। अंगरखा यानी क्या? गाउन। अंगरखा आप इसको श्रग भी बुला सकते हो। पायघोळ, पायघोळ यानी क्या? जो आपके पाँव तक जाता है, राइट, एंकल लेंथ तक जो भी आपका गाउन जाता है उसे कहते हैं पायघोळ अंगरखा। त्यांच्या चुण्या कशा अगदी स्पष्ट दिसतात। चुण्या, चुण्या यानी क्या? प्लेट्स। प्लेट्स जो आप पर्दे को डालते हो, राइट, पर्दा अगर आप ऐसे साइड में कर दो तो कैसे उसकी प्लेट्स बन जाती है, या फिर दुपट्टा जैसे आप उसको घड़ी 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 कर दो तो कैसे हो जाता है, वो प्लेट्स बन जाती है उसकी। तो उसे क्या कहेंगे हम? त्याच्या चुण्या कशा अगदी स्पष्ट दिसतात। तो बौद्ध जो है उन्होंने एक पायघोळ अंगरखा पहना हुआ है और उस पे क्या है, वो प्लीटेड है।
मुद्रा सुद्धा किती शांत, किती गंभीर। अब यहाँ पे उनका चेहरा बदला हुआ हमें दिख जाता है। पहले मूर्ति में कैसा है, उनके चेहरे पे करुण भाव है। दूसरे इसमें कैसा है, यहाँ भी उनकी मुद्रा शांत है पर कैसी है, गंभीर है, जैसे कि वो कुछ सोच रहे हो। या गंधकुटी लेण्यात अन सोळा व सतरा क्रमांकाच्या लेण्यात चित्रांची भरमार आहे। कहाँ पर? गंधकुटी लेणी में और सोलह व सत्रह क्रमांकाच्या, सोलह सत्रह यानी क्या, सिक्सटीन और सेवनटीन नंबर के लेण्यात चित्रांची भरमार आहे। ये दो, सॉरी, ये तीन लेणी में बहुत सारे पिक्चर्स उन्होंने ड्रॉ भी किए हैं। आप मानोगे नहीं पर वहाँ पे जो पत्थर है उनको कलर तक किया हुआ है, बेसिक कलर से येलो ऑरेंज, पर वो बहुत सुंदर है। जिकडे पहाल तिकडे चित्रच चित्र। जहाँ भी आप देखोगे, लाइक अंदर से बाहर से, उसके बा मतलब द्वार मंडप पे, सब तरफ आपको क्या दिखेगा, चित्रच चित्र, बहुत सारे चित्र। यातील बहुतेक चित्रे बुद्ध आणि त्यांचा धर्म याविषयीची आहेत। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया, यह जो अजिंठा लेनी है ये किसने बनाई है, गौतम बुद्ध और उनके जो संत थे उस धर्म से जुड़े, इन्होंने बनाई है। तो एज ए इंफॉर्मेशन उन्होंने जो उनके लाइफ टाइम के प्रसंग थे, अब कौन से प्रसंग थे, गौतम बुद्ध बोधि वृक्ष के नीचे बैठे तब जाके उनको ज्ञान प्राप्ति हुई। तो ऐसे सब सारे जो पिक्चर्स है वो उस लेणी में है। बुद्धांच्या अनेक कथा आहेत, त्यांना जातक कथा असे म्हणतात। तो अब इन बुद्ध और उनके जो रिलेटेड स्टोरीज है वो सब यहाँ पे पिक्चराइज की हुई है। उन्हें क्या कहते हैं, जातक कथा। जातक यानी क्या, किसी का भी जन्म जो होता है उसे कहते हैं जातक। तो उनको क्या कहते हैं, जातक कथा। त्यापैकी कित्येक कथा या लेण्यात चित्रित केल्या आहेत। तो ये था हमारा इस गुफा का डिस्क्रिप्शन। ही लेणी किती जुनी, किती प्राचीन आहेत सांगू? मतलब वो guide क्या बोल रहे हैं एक्साइटमेंट में कि देखो ये लेणी, ये केव्स कितनी पुरानी है, आपको पता है? प्राचीन, प्राचीन यानी बहुत पुरानी। सुमारे दोन हजार वर्षांची, टू थाउजेंड ईयर्स के पहले उन्होंने ये गुफाएं बना के रखी थी, राइट। फिर जो हमारा इंडिया है, हमारा जो देश है, इस पे बहुत सारे आक्रमण हुए, बाहर के बहुत सारे लोग आए। और अगर आपको पता होगा तो बाहर से जो भी हमले होते थे, बाहर के जो भी लोग आते थे, वो यहाँ की जो सुंदर सुंदर चीज़ें उनको तहस नहस कर देते थे, ऐसे ही लोगों को हर्ट करने के लिए।
तो लोगों ने क्या किया, इन गुफाओं को ढाक के रखा था, इसलिए ये बची रही। आपण ही सगळी लेणी तीन चार तासात पाहून मोकळे होतो। हम क्या करते हैं, तीन चार घंटे में तो हम पूरा अजिंठा की जितनी भी गुफाएं हैं देख सकते हैं। पर उनको पण ती सगळी लेणी कोरायला किती वर्षे लागली ठाऊक आहे? कितने साल लगे? देखो अभी इस पिक्चर में काफ़ी क्लियर पिक्चर हमें दिख रहा है। यहाँ पे आप देखोगे तो देखो कितने सुंदर सुंदर ये हो गए यहाँ पे स्तंभ यानी खंबे, कितने बड़े बड़े। देखो लोग इतने छोटे छोटे दिख रहे हैं यहाँ पे, इतनी सुंदर ये गुफाएं हैं। बट ये सगळे, ये सब जो है इनको बनाने में कितना टाइम लगा पता है आपको? सुमारे आठशे वर्ष। तो कितने साल लगे हमें? 800 साल लगे। 800 साल मतलब कितनी पीढ़ियां लगती है, लगभग 16-17 पीढ़ियां, पीढ़ियां यानी जनरेशन्स उन्होंने इनको बनाया है। ऐकून नवल वाटले ना? नवल वाटणे म्हणजे आश्चर्य वाटणे। अशी अनेक आश्चर्य आपल्या भारतात आहे। अजिंठा तो जस्ट एक एग्जाम्पल है, ऐसी कई सारी चीज़ें हमारे इंडिया में है। तुम्ही मोठेपणी ती पहा आणि आपल्या वारशाचे जतन करा। आप जब बड़े हो जाओगे, जब भी आप घूमोगे तो आप इन सबको ज़रूर देखना आणि आपल्या वारशाचे जतन करा। वारसा यानी क्या, जो हमें पीढ़ी दर पीढ़ी चीज़ें मिलती चलती है, वारिस हम जिसके हैं, राइट। ये सब किसने किया है? हमारे पूर्वजों ने किया है, ये सब हमारे ही लोग थे, राइट।